एक बार की बात है, जिज्ञासु दिमागों से भरे एक शहर में मिस्टर वाइज नाम के एक शिक्षक रहते थे। उनके दो छात्र थे, टिम और लिली, जिन्हें नई चीजें तलाशना और सीखना पसंद था। मिस्टर वाइज ने देखा कि टिम और लिली पैसे के बारे में जानने के लिए उत्सुक थे। उन्होंने अपने साहसिक कार्य की शुरुआत उन्हें दो पिताओं के बारे में बताकर की, गरीब पिता और अमीर पिता। गरीब पिता नियमित नौकरी में कड़ी मेहनत करने में विश्वास करते थे, जबकि अमीर पिता अधिक पैसा कमाने के लिए पैसे का उपयोग करने में विश्वास करते थे। एक दिन मिस्टर वाइज ने टिम और लिली को अपनी आरामदायक कक्षा में संपत्ति और देनदारियों के बीच अंतर को समझने के लिए आमंत्रित किया। उन्होंने बोर्ड पर दो चित्र बनाए, एक छोटा सा घर और एक गेम कंसोल। उन्होंने बताया कि घर जैसी चीजें आपकी जेब से पैसे निकालती हैं, जबकि गेम कंसोल जैसी चीजें आपकी जेब में पैसे डालती हैं। टिम और लिली ने संपत्ति और देनदारियों के बीच अंतर को समझा। रिच डैड ने टिम और लिली को बताया कि व्यवसाय एक जादुई साहसिक कार्य जैसा था। उसने उन्हें दिखाया कि थोड़ा लाभ कमाने के लिए कैंडी कैसे खरीदें और उन्हें कैसे बेचें। टिम और लिली को एहसास हुआ कि रचनात्मक होकर वे अपना पैसा बढ़ा सकते हैं। बेचारे पिताजी स्कूल को सबसे महत्वपूर्ण समझते थे। उन्होंने कहा कि अच्छे ग्रेड से अच्छी नौकरियां मिलेंगी। लेकिन रिच डैड ने अलग सोचा। वह स्कूल के बाहर पैसे के बारे में सीखने में विश्वास करते थे। टिम और लिली ने देखा कि दोनों पिताओं के अपने अपने विचार थे। रिच डैड ने टिम और लिली को सिखाया कि वे चुन सकते हैं कि अपने पैसे का उपयोग कैसे करना है। वे पैसे के लिए काम कर सकते हैं या पैसे को अपने लिए काम करने दे सकते हैं। टिम और लिली ने फैसला किया कि वे रिच डैड की तरह बनना चाहते हैं और स्मार्ट विकल्प चुनना चाहते हैं। जैसे जैसे टिम और लिली बड़े हुए, उन्हें मिस्टर वाइज और रिच डैड के सभी सबक याद हो गए। उन्होंने बचत करना, निवेश करना और रचनात्मक तरीके से सोचना सीख लिया था। वे सफल वयस्क बन गए और पैसा उनके लिए काम करने लगा, जैसा कि रिच डैड ने उन्हें सिखाया था। टिम और लिली ने अपना ज्ञान दूसरों के साथ साझा किया, जिससे उन्हें पैसे के रहस्यों को समझने में मदद मिली। उन्होंने सभी को दिखाया कि पैसे के बारे में सीखना एक मजेदार साहसिक यात्रा पर जाने जैसा है। और ठीक इसी तरह यह शहर एक ऐसी जगह बन गया जहां हर कोई जानता था कि अपना पैसा कैसे बढ़ाया जाए।